Hello friends and welcome to VFX Vibe once again. So आज का जो वीडियो है बेसिकली एक आ, हमारे सब्सक्राइबर हैं मयूर पारशेकर, उन्होंने अपना एक work भेजा है आ, जो उन्होंने मेरे को रिक्वेस्ट करी है कि सर आप प्लीज़ इसको रिव्यू कर लीजिए और जो क्या चेंजेस हैं उसको मेरे को बता दीजिए। तो जैसा आप लोग को पता भी है कि मैं नॉर्मली मैंने एक अनाउंसमेंट करी थी कि कोई भी आप लोग को लगता है कि work मेरे को रिव्यू करना है चाहिए या मैं रिव्यू करके आपको corrections दूं तो आप मेरे को work का लिंक या work मेरे को भेजिए, मैं डेफिनेटली एक वीडियो बना के उस पर पोस्ट कर दूंगा। सो, आज भी वैसा ही वीडियो है। आ, मयूर का हम अभी work review करते हैं एंड उनको आ, कोई भी अगर प्रॉब्लम्स है, कोई भी अगर आ, आ, उसमें इन्हांसमेंट कर सकते हैं तो डेफिनेटली मैं मयूर को आ, उस चीज़ के लिए गाइड करूँगा। So without any delay let's get started. Okay, so एक बार हम work को पूरा थ्रू आउट देखते हैं फिर जज करते हैं। बेसिकली इनका एक ही शॉट है, उस शॉट में उन्होंने uh, uh, मेरे से रिव्यू मांगा है। So let's play. Normal Mayuresh, sorry Mayur, मैं थोड़ा सा सजेशन देना चाहूँगा कि आपने ये जो यूज़ किया है, पता नहीं लोगो शायद आपने रिवील किया है या क्या किया, ये ना करो, ज़्यादा बेटर होगा। सिंपल स्टार्ट करो अपने नाम से एंड फर्स्ट लेटर कैप्स रखो, बाकी स्मॉल रखो। मयूर का एम कैप्स रखो, uh, पारशेकर का पी कैप्स रखो, तो that will be very convenient, right. So ये थोड़ा सा आप ध्यान रखो। Same way VFX compositing reel, first letter caps में रखो, बाकी स्मॉल में रखो, तो that will be good. Same way यहाँ पे भी uh, जैसे मैट पेंटिंग आपने लिखना है which is good, futuristic city लिखा है which is good. सो ऐसा ही आप पीछे जो आपका नेमिंग का जो है वो भी वैसा करो तो ज़्यादा बेटर होगा। Okay, I am not sure ये क्या आ रहा है मयूर, एक बार चेक करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा। Okay, let it play. You have used Nuke I guess.
Okay, so Mayur, I would like to say few things. जैसे आपका शॉट चालू होता है, अगर मैं यहाँ पे स्टॉप करूँ, सबसे पहली चीज़ जो आपने ये लेटर बॉक्स लगाया है विच इज़ नॉट करेक्ट, इतना ज़्यादा लेटर बॉक्स नहीं होता है। अ, अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि लेटर बॉक्स कितना होना चाहिए, so let me do that. Probably अपने ट्वेल्व एट्टी सेवन ट्वेंटी का रेजोल्यूशन रखा है तो उसको सबसे पहले one nine to zero one zero eight zero करो तो ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपने ट्वेल्व एट्टी सेवन ट्वेंटी का रखा भी है तो लेटर बॉक्स के लिए मैं आपको बता देता हूँ, आप कांस्टेंट लें या प्रोबेबली चेकर बोर्ड लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। मैं बता दिखाने के पर्पज़ से बोल रहा हूँ। और यहाँ पे अगर जाएंगे तो आप करेंगे फुल और two is point three five is to one. So ये जो है आपका बेसिकली वो आपके लेटर बॉक्स का साइज होना चाहिए। अगर मैं ये दिखाऊं आपको, so let me let me do that. एक आपको दिखाने के पर्पज से just just I am doing that thing, ठीक है, बस दिखाने के पर्पज से कि हाँ कितना आ, होगा और आपने कितना किया है। Just I am doing that that thing. So okay, so ये देखना और ये देखना, सी कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सो, सबसे पहली चीज़ तो लेटर बॉक्स डालते टाइम आप इस बात का ख्याल रखें कि लेटर बॉक्स होता कितना है, तो which is two is to three is to two point three five is to one. ये हमेशा ध्यान रखें आप लोग कि इतना लेटर बॉक्स, इससे ज़्यादा लेटर बॉक्स नहीं होना चाहिए, right. Now come to your shot. जो भी बिल्डिंग्स आपने डाली हैं which is बहुत डिटेल लूज हो गई है, ये क्या है इसमें पता ही नहीं चल रहा, कुछ भी डिटेल नहीं दिख रही यहाँ पे। नाउ ये भी हाइट मैच नहीं कर रही, मतलब uh, ये कुछ अजीब सा ही लग रहा है। ये हर हर बिल्डिंग की डिटेल लूज हो गई है, चली गई है, might be I am not sure. और सारे सारे कटआउट्स लग रहे हैं इनफैक्ट यहाँ पे इस बिल्डिंग में तो कोई डिटेल ही नहीं है इनफैक्ट। सी वॉल्स क्या हैं कैसे हैं कुछ भी डिटेल नहीं है। एंड स्काई इतनी ब्लू है बट जो आपका स्मोक है वो बिल्कुल ग्रे हो गया है इनफैक्ट। सो उस चीज़ का भी ध्यान रखें। एंड uh, जो आपने ये लाइट्स ऐड करी है प्रोबेबली वो it's not matching, I am not sure किस तरीके से आपने लाइट ऐड करी है। माइट भी एक कांस्टेंट लेके आपने उसके ऊपर बस ऐड कर दिया है। तो ओवरऑल बहुत ही फेक शॉट लग रहा है आप इस मयूर इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखें। बिल्कुल भी आ, आ, बहुत बहुत सारी बिल्डिंग्स के पर्सपेक्टिव भी मैच नहीं हो रहे हैं। आ, जैसे आ, जैसे ये बिल्डिंग बिल्कुल भी मैच नहीं हो रही, पूरा डिटेल क्रश हो चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसमें कुछ है ही नहीं, डिटेल ही नहीं है, शेडो में भी डिटेल नहीं है। I am not sure ये क्या है, मेरे को नहीं पता। आपने शायद लोगो लगाया है, क्या लगाया है, ये बहुत ही वियर्ड सा लग रहा है। सो, और जो बात करें अगर जो आपने ये ये लगाए हैं, माइट भी ये सीजी नहीं है, आपने कहीं से डाउनलोड किया है, बहुत फेक लग रहा है, बहुत सारा डिटेल लूज़ हो गया है। I am not sure क्यों ऐसा हुआ है, कुछ भी डिटेल नहीं है इसमें, कुछ भी डिटेल नहीं है। एंड जो आपने ये सब ऐड किया है उसमें भी फ्रेम रेट का कुछ इशू है, वो बहुत ही जर्क होके जा रही हैं और खिलौना जैसा लग रहा है, बेसिकली खिलौना लग रहा है। पैरेलैक्स इसलिए नहीं है क्योंकि आपने जो कैमरे के आगे सारी चीज़ें रखी हुई हैं, बहुत ही डिस्टेंस कम है एक दूसरे के बीच में, तो इसके वजह से पैरेलैक्स भी नहीं आएगा। I am not sure आपने कैमरा मूव किया है कि नहीं भी किया है, कुछ पता नहीं चल रहा। So I think I am extremely sorry Mayur, मैं ऐसे कमेंट कर रहा हूँ, but to be very frank ये uh, बिल्कुल भी नहीं चलेगा। माइट बी ये स्टूडेंट लेवल का work uh, लग रहा है मेरे को। सो uh, थोड़ा सा इसको और रियल uh, करने की ज़रूरत है। I will recommend you to see some references, real references आप देखो कि किस तरीके से फ्यूचरिस्टिक सिटी होती है, उस तरीके से आप करो। प्रोबेबली आप ऐसा कर भी रहे हो तो कार्ड पे प्लेस मत करो, आप मेश बना के, बेसिक मेश बना के उस पर प्रोजेक्ट करोगे तो आपको वॉल्यूम मिलेगी। बेसिकली बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम मिसिंग है आपके शॉट्स में, तो इन चीज़ों का आप थोड़ा सा ख्याल रखेंगे तो that will be good. Buildings की डिटेल चली गई है एंड बहुत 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 क्रश कर दिया है आपने, यहाँ पे क्रश कर दिया है, यहाँ पे क्रश कर दिया है। तो I will recommend you कि स्टार्टिंग में आप थोड़े से पर्सपेक्टिव और आप अपने हाइट कितनी होनी चाहिए, एस्पेक्ट रेशियो कितनी होनी चाहिए बिल्डिंग्स की, उस पर थोड़ा सा काम करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा स्टार्टिंग में। और बहुत ही स्मोगी स्मोगी छुपा दिया है डिटेल आपने बहुत सारी चीज़ें, जैसे यहाँ पे ये क्या है कुछ पता ही नहीं चल रहा है, आ, बिल्कुल फेक सा लग रहा है ये। सो, थोड़ा सा आप थोड़ा रेफरेंसेस पहले इकट्ठे करने की कोशिश करो और उस रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग काम करना शुरू करो, तो माइट बी धीरे धीरे आप चीज़ों को इम्प्रूव करते जाएंगे एंड समडे डेफिनेटली आप आ, अच्छा काम करेंगे। Don't disheartened मत होना, डिसहार्टेड होने की ज़रूरत नहीं है।
मतलब जो फैक्ट है मैं वो बता रहा हूँ। सिंस आप कहीं भी ये काम अगर प्रोडक्शन हाउस में लेके दिखाओगे तो आपको इंटरटेन नहीं करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि स्टार्टिंग से ही आप डिटेल देखने की आदत डालो। माइट भी बहुत सारे फिल्म्स ऐसे हैं जिसमें आप इस तरीके के शॉट्स देख देख सकते हैं एंड थोड़ा सा आप रिसर्च करें कोई भी काम शुरू करने से पहले, तो that will be very convenient to you और आप उससे बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। लाइट की डायरेक्शन मेरे को पता नहीं चल रही है, बहुत ही डिफ्यूज़ लाइट है, बहुत ही ऐसा लग रहा है कि जैसे कलर करेक्शन करके पूरा डल कर दिया गया है। सो, ऐसा नहीं होता है। आप uh, कुछ चीज़ें देखें, रेफरेंसेस देखें, फिल्म्स देखें और एक बार इस शॉट को आप फिर से बनाएं और मुझे भेजें। तो आप उम्मीद करता हूं कि आप आ, इन सारे आ, मेरे कमेंट्स को पॉजिटिव वे में लेंगे और आ, फिर से एक बार काम करके फिर से काम मेरे साथ शेयर करेंगे। एंड अगेन मैं बोल रहा हूँ, प्लीज़ आप डिसहर्टेड ना हो मेरे कमेंट से। जो मेरे को दिख रहा है, जो चीज़ें गलत हैं वो गलत है, मैं उसको सही नहीं बोल सकता। सो प्लीज़ आप इस चीज़ का बुरा ना माने कि मैं बहुत ही रूड और रूथलेस कमेंट कर रहा हूँ, but this is the fact. आप प्लीज़ uh, इसको पॉजिटिव वे में लें एंड uh, आप फिर से काम शुरू करें। सो गाइस, अगर आपको भी आपका काम ल-, अ, अ, चाहिए कि मैं रिव्यू करूँ जितना मेरा एक्सपीरियंस है, या आपको लगता है कि मैं आपको करेक्शंस दे सकता हूँ आपके काम को इम्प्रूव करने के लिए, तो प्लीज़ आप मेरे को अ, अ, मेरे मेल आईडी पे अ, मेल कर सकते हैं अपना काम, और डेफिनेटली मैं उसका, उसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख के एक वीडियो बना के डेफिनेटली मैं पोस्ट करूँगा। सो आई होप मेरे कमेंट से बाकी लोगों को भी uh, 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 फ़ायदा होगा, बाकी लोग भी सीखने की कोशिश करेंगे एंड ऐसे ही आप अच्छा काम uh, करते जाएंगे और uh, आपको माइट भी एक, एक गाइडेंस मिलेगी कि हाँ, हम लोग को काम किस तरीके से करना चाहिए। सो आई होप आज के लिए इतना काफ़ी है। एंड uh, अगर, अगर आप मेरे, मेरी ये कोशिश अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। With this said, this is VFX Vibe signing off. Have a good day.